Pro kabaddi season 11 में सभी 12 टीमों के कौन हो गए Head Coaches, आइए इस वीडियो में इसी के बारे में बात करते हैं। शुरुआत करते हैं बंगाल वॉरियर्स के साथ। बंगाल वॉरियर्स की टीम ने अपना नया हेड कोच अनाउंस कर दिया है, जो कि हो गए प्रशांत सुर्वे। प्रशांत सुर्वे पिछले दो सीजन से असिस्टेंट कोच रहे हैं बंगाल वॉरियर्स के सीजन नाइन एंड सीजन दस में। एंड ये अनाउंस कर दिया बंगाल वॉरियर्स की टीम ने सोशल मीडिया पे कि सीजन ग्यारह के लिए प्रशांत सुर्वे होने वाले हैं नए हेड कोच। बात करते हैं बेंगलुरु बुल्स की। बेंगलुरु बुल्स के हेड कोच भी बहुत पहले ही अनाउंस हो गया एंड वो कोई नहीं, रणधीर सिंह सहरावत सर होने वाले हैं। सीजन एक से लेके अभी तक बेंगलुरु बुल्स की टीम ने एक भी हेड कोच चेंज नहीं किया है। Randhir Singh Sehrawat once again season 11 में बेंगलुरु बुल्स के हेड कोच होने वाले हैं। अब बाकी टीमों के बारे में बात करें, इससे पहले जितने भी टीमों के कोचेस के अपडेट आए थे वो मैंने आपको सबसे पहले Telegram चैनल पे बता दिया है। एंड ना ही सिर्फ कोचेस, आपको PKL season 11 के Auction के regarding A to Z update सबसे पहले देखने को मिल जाएगा, तो आप अपने स्क्रीन पे देख ही सकते हो। एंड अगर आपको Telegram चैनल को ज्वाइन करना है तो दो तरीके हैं। सबसे पहले आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके जो पहला लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो, या फिर Telegram पे जाके आप at the rate sports seven search करके भी ज्वाइन कर सकते हो। तो फटाफट ज्वाइन कर लीजिए जिन्होंने भी ज्वाइन नहीं किया है। Auction बहुत ही ज़्यादा करीब है एंड डेली कुछ ना कुछ अपडेट्स PKL 11 के रिगार्डिंग आएंगे, सब कुछ आपको Telegram चैनल पे देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट टीम है दबंग दिल्ली की टीम। दबंग दिल्ली का नया हेड कोच देखने को मिलेगा सीजन 11 में, जो हो गए जोगिंदर नरवाल। जोगिंदर नरवाल दबंग दिल्ली के कप्तान रह चुके थे सीजन छः, सीजन सात एंड सीजन आठ में। एंड सीजन आठ में तो दबंग दिल्ली की टीम ने pkl का टाइटल भी जीता। सीजन नाइन में as a player Haryana Steelers की टीम से खेले एंड सीजन दस में कोचिंग में इनका एंट्री हुआ। सीजन दस में दबंग दिल्ली के असिस्टेंट कोच थे एंड ये सीजन ग्यारह जो आएगा जोगिंदर नरवाल पहली बार हेड कोच के रोल में देखने को मिलेंगे दबंग दिल्ली के। अब बात करते हैं गुजरात जायंट्स की। गुजरात जायंट्स के हेड कोच होने वाले हैं राम मेहर सिंह। इसमें कोई डाउट नहीं था कि गुजरात जायंट्स की टीम कोई भी बदलाव करेगी। सीजन नाइन में अनाउंस किया था राम मेहर सिंह को as a head coach for Gujarat Giants. Season दस में भी दोबारा कंटिन्यू किए थे एंड सीजन ग्यारह में वंस अगेन गुजरात जायंट्स के हेड कोच हो गए राम मेहर सिंह। अगली टीम है हरियाणा स्टीलर्स की टीम। हरियाणा स्टीलर्स की टीम ने भी कोई बदलाव नहीं किया है। मनप्रीत सिंह ही होने वाले हैं हरियाणा स्टीलर्स के head coach pro kabaddi season 11 के लिए। सीजन 9 एंड सीजन 10 में हरियाणा स्टीलर्स के हेड कोच थे एंड सीजन 11 में वंस अगेन कंटिन्यू करेंगे। एंड पिछले सीजन तो मनप्रीत सिंह हरियाणा स्टीलर्स को फाइनल तक ले गए थे एंड क्या इस बार टाइटल जिताएंगे वो तो हमें सीजन 11 में ही पता चलेगा।
अगली टीम है सीजन नाइन की चैंपियन जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम। जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम भी कोई बदलाव नहीं करने वाली है। वंस अगेन वही हेड कोच हो गए। कौन थे head coach? Sanjeev Baliyan sir. Season आठ में अपॉइंट किया गया था as a new head coach for Jaipur Pink Panthers. Season nine में टाइटल भी जिताया, सीजन दस में कंटिन्यू किए एंड सीजन ग्यारह में चौथी सीजन लगातार जयपुर पिंक पैंथर्स के हेड कोच हो गए। अब बात करते हैं पटना पायरेट्स की। पटना पायरेट्स के कौन हेड कोच हो गए? तो पटना पायरेट्स की टीम ने अपना हेड कोच चेंज नहीं किया है। नरेंद्र रेड्डू कंटिन्यू करेंगे as a head coach for Patna Pirates. PKL ten में अनाउंस किया था एंड pkl 11 में वंस अगेन नरेंद्र रेड्डू होने वाले हैं पटना पायरेट्स के हेड कोच। नेक्स्ट टीम है पुनेरी पल्टन की टीम। डिफेंडिंग चैंपियंस puneri paltan की टीम भी कोच नहीं बदलेगी। जो बीसी रमेश थे वंस अगेन puneri paltan के हेड कोच हो गए pkl 11 के लिए। सीजन नाइन में इनको अपॉइंट किया गया था as a new head coach for Puneri Paltan. Season 10 में puneri paltan को टाइटल जिताया एंड सीजन 11 में वंस अगेन बीसी रमेश के साथ जाने वाली है puneri paltan की टीम। कौन हेड कोच बदल रहा है? अगली टीम है तेलुगु टाइटंस की टीम। तेलुगु टाइटंस की टीम नए हेड कोच के साथ उतरने वाली है। वैसे तो पिछला तीन सीजन तेलुगु टाइटंस के लिए अच्छा नहीं गया है। तेलुगु टाइटंस के हेड कोच हो गए कृष्ण कुमार हुड्डा सर, इनको अपॉइंट किया गया है। जब pkl टेन एंड हुआ था उसी समय अनाउंसमेंट हो गया था। दबंग दिल्ली के हेड कोच रह चुके हैं कृष्ण कुमार हुड्डा सीजन छह से लेकर सीजन नौ तक, जिसमें सीजन आठ में दबंग दिल्ली की टीम pro kabaddi का टाइटल जीती एंड अब नई टीम में हेड कोच करते हुए दिखेंगे कृष्ण कुमार हुड्डा, जो कि है तेलुगु टाइटंस की टीम। अगली टीम की बात करते हैं तो अगली टीम भी साउथ की टीम है, जो कि है tamil thalaivas की टीम। tamil thalaivas की टीम ने भी हेड कोच अनाउंस कर दिया है एंड नए हेड कोच के साथ जा रही है। आप कह सकते हो कि फॉर्मर हेड कोच रह चुके हैं tamil thalaivas के, कोई नहीं है, वो है जय उदय कुमार एंड आपको पता चली गया होगा tamil thalaivas के सीजन सात से लेकर सीजन नौ तक tamil thalaivas के हेड कोच रहे जय उदय कुमार। सीजन नाइन में आधा सीजन हेड कोच किए थे एंड पर्सनल रीजंस के कारण बाहर हो गए, जिसमें अशन कुमार की एंट्री हुई एंड अशन कुमार सीजन दस में भी हेड कोच किए। एंड साथ ही में धर्मराज चलराथन को अपॉइंट किया गया है as a strategy coach. And मैं आपको बता दूं कि जो बैक स्टेज काम होगा वो जय उदय कुमार करने वाले एनवाईपी को ढूंढना, लेकिन जब मैचेस चले गए उस समय आपको धर्मराज चलराथन देखने को मिल जाएंगे कोचिंग करते हुए। तो tamil thalaivas की टीम एक नए तरीके से इस बार उतरने वाली है। कोचिंग की बात की जाए, एक चीफ कोच है एंड एक स्ट्रेटेजी कोच है जो कि धर्मराज चलराथन है। अब जैसे कि आपको पता है कि इंडिया वर्सेस श्रीलंका का टी ट्वेंटी I series start हो चुका है क्रिकेट में एंड साथ ही में ओडीआई सीरीज भी होने वाला है। इस सीरीज के रिगार्डिंग जितने भी मैचेस के प्रिडिक्शन हो गए, जितने भी फैंटेसी टीम्स हो गए वो आपको क्रिकेट गली चैनल पे सबसे पहले देखने को मिल जाएगा। CricketGully Fantasy Channel को आपने ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे देने वाला हूँ, या फिर आप Telegram पे जाके at the rate cricket Gully fantasy channel search करके ज्वाइन कर सकते हो। दो टीम बची है। अगली टीम है यूपी योद्धास की टीम। यूपी योद्धास के हेड कोच हो गए Jasvir Singh. Jasvir Singh once again UP Yoddhas को कोचिंग करते हुए दिख जाएंगे एंड जसवीर सिंह यूपी योद्धास के साथ सीजन 6 से जुड़े हुए, सीजन 6 से लेके अभी तक यूपी योद्धास की टीम ने अपना जो हेड कोच है वो चेंज नहीं किया है and once again Jasvir Singh coaching करते हुए दिख जाएंगे यूपी योद्धास को pro kabaddi season 11 में। एंड आखिरी टीम की बात करते हैं, आखिरी टीम बच चुकी है यू मुंबा की टीम। यू मुंबा का हेड कोच पिछले सीजन थे गोलम रेजा माजनदरानी एंड क्या कंटिन्यू करेंगे? वैसे तो यू मुंबा की टीम ने ऐसा कोई हिंट नहीं दिया है, लेकिन चांसेस बहुत ज़्यादा हाई है कि गोलम रेजा सर के साथ वंस अगेन कंटिन्यू करेंगे। दो सीजन यू मुंबा को कोच कर चुके हैं, सीजन 6 में हेड कोच थे एंड सीजन 10 में अपॉइंट किया था, लेकिन पिछले सीजन बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंट यू मुंबा की टीम ने किया। अब देखते हैं यू मुंबा के मैनेजमेंट इनके साथ कंटिन्यू करती है कि नहीं, लेकिन हाई चांसेस है कि कंटिन्यू करेगी एंड आने वाले दिनों में कंफर्म हो जाएगा कि गोलम रेजा कंटिन्यू करेंगे कि नहीं करेंगे एंड क्या नया हेड कोच यू मुंबा का होगा। तो ये थे pro kabaddi season 11 के लिए सभी 12 टीमों के हेड कोचेस एंड इस वीडियो में सिर्फ हेड कोचेस के बारे में बात किया है। असिस्टेंट कोचेस का अभी बहुत सारे टीमों ने कंफर्म नहीं किया है, इसलिए जब सभी टीमों के कंफर्म हो जाएगा उस पर एक डिटेल वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा। एंड Auction से पहले कौन कौन से प्लेयर्स होने वाले रिटेन, मैंने इस वीडियो में बात किया RYP, नॉमिनेटेड NYPs एंड साथ ही साथ Existing NYPs के रिटेन प्लेयर्स। आपने नहीं देखा है तो लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो एंड राइट साइड पे चैनल का लेटेस्ट वीडियो शो हो रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हो। मिलते हैं उसे वीडियोस में। Thanks for watching.